Hello everyone, welcome to civil services study. देखिए, उत्तर प्रदेश PCS प्रारंभिक परीक्षा जो जून में होने वाली है 2020 की, उसकी टेस्ट सीरीज़ कल स्टार्ट कर दी गई है। एक टेस्ट कंप्लीट हो चुका था अपना, यह है टेस्ट नंबर टू, इंपॉर्टेंट होंगे प्रश्न। तो चलिए स्टार्ट करते हैं टेस्ट। देखिए, जितनी भी टेस्ट सीरीज़ चैनल पर चल रही हैं सबका Playlist में लिंक हर टेस्ट के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको मिल जाएगा। कल जो टेस्ट नंबर वन था उसमें क्वेश्चन नंबर तेरह था। तेरहवें प्रश्न में पूछा गया था कि भारत में सबसे पहले सर्वोच्च न्यायालय की स्थापना कब की गई। तो एक्सप्लेनेशन तो करेक्ट है, उसके जो ऑप्शन नंबर चार है तो उसमें उन्नीस सौ चौहत्तर हो गया है, नाइनटीन सेवेंटी फोर, जबकि वो सत्रह सौ चौहत्तर है। तो ध्यान दीजिएगा वहाँ पर, उसको पिन कर देंगे। चलिए, वैसे एक्सप्लेनेशन सही है, कोई दिक्कत नहीं है उसमें। क्वेश्चन नंबर वन क्या कहता है आज का, कथन और कारण है और बताना है कि नीचे दिए गए कूट की सहायता से सही उत्तर का चयन करना। मतलब आर ए और ये दोनों सही हैं, एक दूसरे का स्पष्टीकरण करते हैं, स्पष्टीकरण नहीं करते हैं, या केवल आर सही है दूसरा वाला गलत है, पहला सही है दूसरा गलत है। चलिए, कुछ शासक रेशम मार्ग के बड़े-बड़े हिस्सों पर अपना नियंत्रण चाहते थे। रेशम मार्ग पर यात्रा कर रहे व्यापारियों से उस क्षेत्र के शासकों को कर, शुल्क तथा तोहफे प्राप्त होते थे। अब ऊपर वाला कथन है, नीचे वाला कारण है। अब आपको बताना है क्या ऊपर वाला जो कथन है और नीचे वाला कारण उसकी सही व्याख्या करता है क्या, कि कुछ शासक रेशम मार्ग के बड़े-बड़े हिस्सों पर अपना नियंत्रण चाहते थे क्योंकि, इस तरह से लीजिए इसको, क्योंकि रेशम मार्ग पर यात्रा कर रहे व्यापारियों से उस क्षेत्र के शासकों को कर, शुल्क तथा तोहफे प्राप्त होते थे। देखिए करेक्ट है पहला स्टेटमेंट, करेक्ट है दूसरा स्टेटमेंट, और ये जो है ना इसकी व्याख्या भी करता है नीचे वाला ऊपर वाले की। तो इसका आंसर हो जाएगा ए और आर दोनों सही हैं और आर ए का सही स्पष्टीकरण करता है। तो देखिए, व्यापारियों से प्राप्त इन चीज़ों के बदले ये शासक इन व्यापारियों को अपने राज्य से गुजरते वक्त लुटेरों के आक्रमणों से सुरक्षा देते थे। दोनों करेक्ट हैं। क्वेश्चन नंबर टू है, कुषाणों के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा जो है वो सही नहीं है। देखिए, सिल्क रूट पर नियंत्रण रखने वाले शासकों में सबसे प्रसिद्ध कुषाण थे। पेशावर और मथुरा इनके दो प्रमुख शक्तिशाली केंद्र थे। किन के? कुषाणों के। इनके शासनकाल में ही सिल्क रूट की एक नई शाखा मध्य एशिया से होकर सिंधु नदी के मुहाने के पत्तनों तक जाती थी और इन्होंने सबसे पहले मुद्रा को कागज के रूप में चलाना शुरू किया। देखिए यहाँ पर करेक्ट है पहला, करेक्ट है दूसरा भी, करेक्ट है तीसरा भी, ये जो चौथा वाला है ना डी, ये गलत है। सबसे पहले कागज़ के रूप में इन्होंने मुद्रा को चलाना शुरू नहीं किया, गलत है ये।
तो देखिए यहाँ पर ए, बी और सी सही है, परंतु डी गलत है। लगभग 2000 वर्ष पूर्व मध्य एशिया तथा पूर्वोत्तर भारत में कुषाणों का शासन था और तक्षशिला भी इनके राज्य का हिस्सा था और इनके शासनकाल में ही सिल्क रूट की एक शाखा मध्य एशिया से होकर सिंधु नदी के मुहाने के पत्तनों तक जाती थी। फिर यहाँ से जहाज़ों द्वारा रेशम पश्चिम की ओर रोमन साम्राज्य तक पहुँचता था। कुषाण इस उपमहाद्वीप में सबसे पहले सोने के सिक्के जारी करने वाले शासक थे और सिल्क रूट पर यात्रा करने वाले व्यापारी इनका उपयोग करते थे। सिक्कों की बात हो रही है, कागज़ के नोट कहीं पर भी नहीं आए, इसलिए गलत है डी। क्वेश्चन नंबर थ्री है, बुद्ध की जीवनी, जीवनी का नाम है बुद्ध चरित के रचनाकार कवि निम्नलिखित में से कौन है? ये इंपॉर्टेंट है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। इसका उत्तर है अश्वघोष। कौन है? अश्वघोष ने लिखी है बुद्ध चरित। तो बुद्ध चरित की रचना, बुद्ध चरित, बुद्ध की जीवनी बुद्ध चरित के रचनाकार कवि अश्वघोष थे। ये कुषाणों के सबसे प्रसिद्ध शासक और कनिष्क के दरबार में रहते थे। अश्व अश्वघोष तथा अन्य विद, बौद्ध विद्वानों ने अब संस्कृति में, संस्कृत में लिखना जो है वो शुरू कर दिया था। पार्श्व और वसुमित्र जैसे बौद्ध दार्शनिक तथा नागार्जुन जैसे विद्वान कनिष्क के दरबार में विद्वान थे, विद्यमान थे। तो वसुमित्र हो गया, नागार्जुन हो गया है कनिष्क के दरबार में, और बुद्ध की जीवनी लिखी है किसने? अश्वघोष ने। चलिए, तो अश्वघोष भी देखिए कनिष्क के दरबार में है और पार्श्व और वसुमित्र जैसे दार्शनिक, बौद्ध दार्शनिक हैं दोनों, और नागार्जुन जैसे विद्वान भी कनिष्क के दरबार में विद्वान रहते थे। क्वेश्चन नंबर फोर है, मौर्योत्तर काल में बौद्ध धर्म की नई धारा महायान का विकास हुआ। इस नई बौद्ध धारा में आए नए परिवर्तनों के संदर्भ में कुछ स्टेटमेंट है यहाँ पर। देखिए, पहले मूर्तियों में बुद्ध की उपस्थिति संकेतात्मक रूप से दिखाई जाती थी, पर अब बुद्ध की प्रतिमाएं बनाई जाने लगी। बोधिसत्व में आस्था को लेकर परिवर्तन आया। देखिए करेक्ट है दोनों के दोनों स्टेटमेंट यहाँ पर, इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। तो मौर्योत्तर काल का मतलब क्या है? मौर्य वंश के बाद का समय। तो दोनों के दोनों कथन सही हैं। महायान धारा में प्रविष्ट मूर्ति निर्माण के बदलाव के तहत अब बुद्ध की प्रतिमाएं बनाई जाने लगी और इनमें से अधिकांश मथुरा में तो कुछ तक्षशिला में बनाई गई, अधिकांश मथुरा में और कुछ तक्षशिला में बनाई गई। बोधिसत्व उन्हें कहते हैं जो ज्ञान प्राप्ति के बाद एकांतवास करते हुए ध्यान साधना कर सकते थे और इस अवस्था में, सॉरी, इस आस्था में परिवर्तन हुआ। अब ऐसा करने के बजाय महायानी लोगों को शिक्षा देने और मदद करने के लिए सांसारिक परिवेश में ही रहना ठीक समझने लगे वो।
धीरे धीरे बोधिसत्व की पूजा काफ़ी लोकप्रिय हो गई और पूरे मध्य एशिया, कोमा चीन और बाद में कोरिया तथा जापान तक भी फैल गई। क्वेश्चन नंबर फाइव है, बौद्ध धर्म के प्रसार के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। बौद्ध धर्म दक्षिण पूर्व की ओर श्रीलंका, म्यांमार, थाईलैंड, इंडोनेशिया सहित दक्षिण पूर्व एशिया के अन्य भागों में भी फैला और इन क्षेत्रों में थेरवाद नामक बौद्ध धर्म का आरंभिक रूप कहीं अधिक प्रचलित था। यहाँ करेक्ट है दोनों के दोनों स्टेटमेंट, इसका आंसर आ जाएगा ऑप्शन नंबर सी। तो देखिए उपरोक्त दोनों के दोनों कथन सत्य हैं। बौद्ध धर्म का प्रसार दक्षिण पूर्व एशिया की ओर श्रीलंका, म्यांमार, थाईलैंड, इंडोनेशिया और इसके अन्य भागों में भी हुआ और इन क्षेत्रों में थेरवाद नामक बौद्ध धर्म कहीं अधिक प्रचलित था, जो कि बौद्ध धर्म का आरंभिक रूप था थेरवाद। क्वेश्चन नंबर सिक्स है, भारत की यात्रा पर आए निम्नलिखित चीनी बौद्ध यात्रियों का कालानुक्रम के अनुसार सही क्रम चुनिए। देखिए इसका कोड है चीनी यात्री को फांसी हुई। चीनी यात्रियों के आने का क्रम का कोड है फांसी हुई। फा मतलब फाहियान, सी संयुग्मन, हु हुएनसांग और ही ई हुई और ई फॉर इत सिंह। तो फाहियान कहाँ पर है? सबसे पहले फाहियान आएगा, इत सिंह तो आएगा नहीं, वो सबसे लास्ट में है, तो इसको एलिमिनेट कर दो। यहाँ पर भी इत सिंह पहला, इसको एलिमिनेट कर दो। तो सबसे पहले फाहियान आ जाएगा, उसके बाद हुएनसांग, संयुग्मन, फाहियान संयुग्मन, संयुग्मन तो है नहीं, तो हुएनसांग इत सिंह भी हो जाएगा इसका उत्तर। तो देखिए भारत की यात्रा पर फाहियान लगभग 1600 वर्ष पूर्व आया और हुएनसांग 1400 वर्ष पूर्व तथा इत सिंह इसके 50 वर्ष बाद आया। ये सब बुद्ध के जीवन से जुड़ी जगहों और प्रसिद्ध मठों को देखने के लिए भारत आए थे। क्वेश्चन नंबर सेवन है, विष्णु के बराह रूप की मूर्ति निम्नलिखित में से कहाँ से प्राप्त हुई है? विष्णु के बराह रूप की मूर्ति तमिलनाडु से नहीं, असम से नहीं, महाराष्ट्र से नहीं, ये प्राप्त हुई है कहाँ से? मध्य प्रदेश से। तो विष्णु के वराह रूप की मूर्ति एरण मध्य प्रदेश से प्राप्त हुई है। मध्य प्रदेश नहीं आएगा, कभी-कभी एरण भी आ सकता है, याद रखिए। पुराणों के अनुसार जल में डूबी पृथ्वी को बचाने के लिए विष्णु ने वराह रूप धारण किया था। यहाँ पृथ्वी को एक स्त्री के रूप में दर्शाया गया है। क्वेश्चन नंबर एट है, भक्ति परंपरा के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा जो है वो सही नहीं है, मतलब इनकरेक्ट है। तीन करेक्ट हैं, एक इनकरेक्ट है, इसी को ढूंढना है। भक्ति परंपरा की शुरुआत मौर्योत्तर काल में हुई और भक्ति मार्ग की चर्चा भगवत गीता में की गई है और भक्ति मार्गी आडंबर के साथ पूजा पाठ पर जोर देते थे। भक्ति मार्गी आडंबर के साथ पूजा पाठ पर जोर देते थे। भक्ति मार्गी मानते थे कि उनके आराध्य देवी या देवता मानव, सिंह, पेड़ या अन्य किसी भी रूप में हो सकते हैं।
देखिए यहाँ गलत हो जाएगा सी, क्योंकि भक्ति मार्गी आडंबर के साथ पूजा पाठ पर जोर नहीं देते, बाह्य आडंबरों को नकारते हैं वो। तो देखिए भक्ति मार्ग की चर्चा हिंदुओं के पवित्र ग्रंथ भगवत गीता में की गई है। भक्ति मार्ग भक्ति मार्ग अपनाने वाले लोग आडंबर के साथ पूजा पाठ करने की बजाय ईश्वर के प्रति लगन और व्यक्तिगत पूजा पर जोर देते थे। सी गलत है। क्वेश्चन नंबर नाइन है, वही कथन और कारण है और बताना है कि नीचे दिए गए कूट की सहायता से सही उत्तर का चयन करना है। मतलब क्या ये इसकी व्याख्या करता है तो सही स्पष्टीकरण है, नहीं करता तो स्पष्टीकरण नहीं होगा। अगर कोई इनमें से एक गलत है तो इनमें से उत्तर होगा। तो कथन एक है, केरल के ईसाइयों को सीरियाई ईसाई कहा जाता है क्योंकि केरल के ईसाई संभवतः पश्चिमी एशिया से आए थे। तो पश्चिमी एशिया का ही है वैसे तो सीरिया देश। केरल के ईसाइयों को सीरिया ईसाई कहा जाता है, करेक्ट है, क्योंकि पश्चिमी एशिया से आए थे, ये भी करेक्ट है। तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। ए और आर दोनों सही हैं और आर ए की सही स्पष्टीकरण करता है, मतलब व्याख्या करता है। तो देखिए लगभग 2000 वर्ष पूर्व एशिया, पश्चिमी एशिया में ईसाई धर्म का उदय हुआ। ईसाई धर्म के प्रवर्तक ईसा मसीह का जन्म बेथलेहम में हुआ, जो रोमन साम्राज्य का हिस्सा था। उन्होंने स्वयं को ईश्वर, उन्होंने स्वयं को इस संसार का उद्धारक बताया। ईसा मसीह के उपदेश धीरे धीरे पश्चिमी एशिया, कॉमा अफ्रीका तथा यूरोप तक फैल गए। ईसा मसीह की मृत्यु के सौ सालों के अंदर ही भारतीय उपमहाद्वीप के पश्चिमी तट पर पहले ईसाई प्रचारक, पहले ईसाई धर्म प्रचारक और पश्चिमी एशिया से आए। पहले ईसाई धर्म प्रचारक जो हैं वो पश्चिमी एशिया से आए। केरल के ईसाइयों को सीरियाई ईसाई कहा जाता है क्योंकि संभवतः वे पश्चिमी एशिया से आए थे। वे विश्व के सबसे पुराने ईसाइयों में से थे, याद रखिएगा। क्वेश्चन नंबर दस है, समकालीन व्यापार के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही नहीं है? दक्षिण भारत सोना, मसाले, खासतौर पर काली मिर्च तथा कीमती पत्थरों के लिए प्रसिद्ध था। ये तो सभी को पता होगा ना। काली मिर्च की रोमन साम्राज्य में इतनी मांग थी कि इसे काले सोने के नाम से बुलाते थे। व्यापारी इन सामानों को ले जाने के लिए केवल समुद्री मार्ग का उपयोग या प्रयोग करते थे। देखिए केवल शब्द आ गया है, केवल शब्द वाले स्टेटमेंट नब्बे प्लस परसेंट गलत होते हैं। दक्षिण भारत में रोम से व्यापार के प्रमाण प्रारूप अनेक रोमन सोने के सिक्के मिले हैं। करेक्ट है, करेक्ट है, करेक्ट है। केवल समुद्री मार्ग नहीं था, सड़क मार्ग का भी प्रयोग करते थे ये।
तो देखिए कथन ए, बी, सी और डी गलत हैं, मतलब सही है और सी गलत होगा, क्योंकि व्यापारी इन सामानों को ले जाने के लिए समुद्री जहाज़ों और सड़कों दोनों मार्गों का प्रयोग करते थे। व्यापारियों ने कई समुद्री मार्ग खोज निकाले और वे व्यापारी मानसूनी हवा का फ़ायदा उठाकर अपनी यात्रा जल्दी पूरी कर लेते थे। वे अफ्रीका या अरब के पूर्वी तट से इस उपमहाद्वीप के पश्चिमी तट पर पहुँचने के लिए दक्षिण पश्चिमी मानसून का सहारा लेना पसंद करते थे। व्यापार के प्रमाण हमें संगम कविताओं में भी मिले हैं। क्वेश्चन नंबर इलेवन है, 2011 की जनगणना के अनुसार इनमें से किस राज्य या केंद्र शासित प्रदेश की साक्षरता दर सबसे कम है बताइए। किसकी कम है इनमें से सबसे सबसे कम है इनकी, इनमें से त्रिपुरा की। किसकी है सबसे कम इनमें? त्रिपुरा की। तो देखिए 2011 की जनगणना के अनुसार सबसे ज़्यादा जो लिटरेट स्टेट है वो चौरानवे प्रतिशत पर केरला है। उसके बाद है लक्षद्वीप जो एक केंद्र शासित प्रदेश है इक्यानवे दशमलव आठ पाँच प्रतिशत। फिर मिज़ोरम है जो राज्य है इक्यानवे दशमलव तीन तीन प्रतिशत। गोवा है अट्ठासी दशमलव सात जीरो प्रतिशत और त्रिपुरा है सतासी दशमलव दो दो प्रतिशत। क्वेश्चन को टिपिकल बनाने के लिए राज्य और केंद्र शासित प्रदेश एक साथ दिए जाते हैं। सबसे ज़्यादा केरल है, केरल के बाद याद रखिएगा लक्षद्वीप, अगर लक्षद्वीप नहीं होगा तो मिजोरम। क्वेश्चन नंबर बारह है, 2011 की जनगणना के अनुसार इनमें से किस राज्य या केंद्र शासित प्रदेश का लिंगानुपात सर्वाधिक है, इनमें बताइए। उत्तराखंड, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़ और आंध्र प्रदेश, किसका हो सकता है इनमें सबसे ज़्यादा है? सर्वाधिक पूछा है ना, इनमें सबसे ज़्यादा है आंध्र प्रदेश का। किसका है? आंध्र प्रदेश का। और वैसे सबसे ज़्यादा किसका होगा? केरल। तो देखिए सबसे ज़्यादा जो सेक्स रेशियो है 2011 की जनगणना के अनुसार केरल का है एक हज़ार चौरासी और पुदुचेरी का है दूसरे स्थान पर जो एक केंद्र शासित प्रदेश है एक हज़ार सैंतीस। फिर तमिलनाडु का तीसरे स्थान पर नौ सौ छियानवे, फिर आंध्र प्रदेश का है नौ सौ तिरानवे, उसके बाद छत्तीसगढ़ है नौ सौ इक्यानवे। यानी कि इस प्रश्न की उपलक्ष्य में देखा जाए तो आंध्र प्रदेश सबसे ज़्यादा है और दूसरे नंबर पर यहाँ कौन होगा? छत्तीसगढ़। क्वेश्चन नंबर थर्टीन है, जनगणना 2011 के अनुसार इनमें से किस राज्य की जनसंख्या सर्वाधिक है? आंध्र प्रदेश, केरल, बिहार या पश्चिम बंगाल बताइए। देखिए टिपिकल होते जा रहा है जैसे जैसे कंपटीशन बढ़ रहा है छात्रों का, छात्र छात्राओं का। अब वो नहीं पूछता सीधा सीधा कि किसकी है, अब तीसरे चौथे को उठाता है। तो वैसे तो सबसे ज़्यादा उत्तर प्रदेश की है, उत्तर प्रदेश के बाद महाराष्ट्र की है, लेकिन यहाँ पर सबसे ज़्यादा किसकी होगी? बिहार की जनसंख्या सबसे ज़्यादा है इनमें। तो देखिए जनगणना 2011 के अनुसार जो पॉपुलेशन है सबसे ज़्यादा उत्तर प्रदेश की है। उत्तर प्रदेश के बाद दूसरा स्थान आता है महाराष्ट्र, फिर आता है बिहार, चौथे पर है पश्चिम बंगाल और पाँचवें पर है आंध्र प्रदेश। क्योंकि ना तो यहाँ पर उत्तर प्रदेश है ना ही महाराष्ट्र, तो यहाँ पर उत्तर हो जाएगा बिहार। बिहार के बाद क्या होगा? आंध्र प्रदेश, सॉरी बिहार के बाद हो जाएगा पश्चिम बंगाल, यानी पहला, दूसरा, तीसरा और ये चौथा।
क्वेश्चन नंबर फोर्टीन है, संगम कविताओं को मुवेंदार की चर्चा मिली है। संगम कविताओं में मुवेंदार की चर्चा मिलती है। यह एक तमिल शब्द है, इसका अर्थ बताइए क्या है? क्या है मुवेंदार? ग्राम प्रधान होते थे, गृहपति होते थे, सरदार होते थे या तीन मुखिया होते थे? संगम कविताओं में मुवेंदार क्या है? यह तीन मुखिया। क्या है? तीन मुखिया को दृष्टि गोचर करता है ये। तो मुवेंदार का अर्थ तीन मुखिया है। इसका प्रयोग तीन शासक परिवारों के लिए किया गया है। ये थे चोल, चेर तथा पांडे, जो करीब 2300 वर्ष पूर्व दक्षिण एशिया में काफ़ी शक्तिशाली माने जाते थे। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन है, चोल, चेर तथा पांडे शासकों के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पुहार और मदुरई इनके महत्वपूर्ण सत्ता केंद्रों में सम्मिलित थे। ये लोगों से नियमित कर के बजाय उपहारों की मांग करते थे। कौन? चोल, चेर और पांडे। करेक्ट है दोनों के दोनों स्टेटमेंट। इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। तो देखिए उपरोक्त दोनों के दोनों सही हैं। चोल, चेर और पांडे के अपने अपने दो दो सत्ता केंद्र थे। इनमें से एक तटीय हिस्से में तो दूसरा अंदरूनी हिस्से में। इन छह केंद्रों में से दो बहुत महत्वपूर्ण थे। एक था चोलों का पत्तन पुहार, या जिसको बोलते हैं कावेरी पत्तनम, और दूसरी थी पांडवों की राजधानी मदुरई। ये तीन मुखिया चोल, चेर, पांडे लोगों से नियमित करके बजाय उपहारों की मांग करते थे। कभी-कभी सैनिक अभियानों के दौरान आसपास के इलाकों से शुल्क वसूला करते थे। इनमें से कुछ, इनमें कुछ धन अपने पास रखते थे, बाकी अपने समर्थ को नाते, रिश्तेदारों, सिपाहियों तथा कवियों के बीच बांट देते थे। क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन है, दक्षिणापथ के स्वामी निम्नलिखित में से कौन कहे जाते थे? कौन कहे जाते थे दक्षिणापथ के स्वामी? चोल नहीं है, चेर नहीं है, कुषाण नहीं है, कहे जाते थे सातवाहन। तो तीनों मुखिया मतलब चोल, चेर, पांडे के शासनकाल के लगभग 200 वर्ष बाद मतलब 2100 वर्ष पूर्व पश्चिमी भारत में सातवाहन नामक राजवंश का प्रभाव बढ़ गया। सातवाहनों का प्रमुख, सबसे प्रमुख राजा गौतमी पुत्र शातकर्णी था। उसके बारे में हमें उसकी माँ गौतमी बलश्री के एक अभिलेख से पता चलता है। वह और अन्य सभी सातवाहन शासक दक्षिणापथ के स्वामी कहे जाते थे। दक्षिणापथ का शाब्दिक अर्थ दक्षिण की ओर जाने वाला रास्ता होता है। पूरे क्षेत्र के लिए यही नाम प्रचलित था। क्वेश्चन नंबर सेवनटीन है, रेशम बनाने की तकनीक का आविष्कार सबसे पहले कहाँ हुआ था? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, थंबनेल पर देखा होगा। कहाँ पर हुआ था? भारत लगाकर गलत मत कर देना। इसका उत्तर यूनान भी नहीं है, इसका उत्तर है चीन।
तो देखिए, रेशम बनाने की तकनीक का आविष्कार सबसे पहले चीन में लगभग सात हज़ार वर्ष पूर्व हुआ और इस तकनीक को हज़ारों साल तक उन्होंने दुनिया से छुपाए रखा। और चीन से पैदल घोड़ों या ऊँट पर कुछ लोग दूर दूर की जगहों पर जाते थे और अपने साथ रेशम के कपड़े भी ले जाते थे। जिस रास्ते से ये लोग यात्रा करते थे वह रेशम मार्ग मतलब सिल्क रूट के नाम से प्रसिद्ध हो गया। क्वेश्चन नंबर अठारह है, ऑपरेशन ग्रीन का संबंध है किससे है? वायु प्रदूषण को कम करना से नहीं है, कृषि में रासायनिक उर्वरकों का उपयोग प्रतिबंधित करने से भी नहीं है, पालतू जानवरों को खेती की चढ़ाई से रोकना, सॉरी फॉर this, ये चढ़ाई तो नहीं होना चाहिए ना, चराई होना चाहिए ना, चढ़ाई करके क्या करेंगे वो है तो इससे भी नहीं। इसका उत्तर है आलू, प्याज और टमाटर के उत्पादन से, बी हो जाएगा इसका उत्तर। तो देखिए, खाद्य प्रसंस्करण उद्योग मंत्रालय ने ऑपरेशन ग्रीन्स के लिए संचालन संबंधी उपायों को अपनी मंजूरी दे दी है। उल्लेखनीय है कि देश भर में पूरे वर्ष मूल्यों के बिना उतार चढ़ाव के टमाटर, प्याज और आलू की आपूर्ति व उपलब्धता सुनिश्चित करने के उद्देश्य से सरकार ने 2018-19 के बजट भाषण में 500 करोड़ रुपए की लागत से ऑपरेशन ग्रीन योजना को शुरू करने की घोषणा की थी। ये योजना आई थी, लेकिन अभी देखिए हाल ही में 2019 के एंड में प्याज के दाम कहाँ पहुँचे थे, दो सौ, दो सौ, एक सौ अस्सी, अस्सी। क्वेश्चन नंबर 19 है, रसायन का नोबेल पुरस्कार 2019 इनमें से किसे नहीं मिला है? Akira Yoshino, John V Goodenough, M Stanley Whittingham, James Peebles. देखिए मोस्ट इंपॉर्टेंट है, नोबेल पुरस्कार प्रदान किए गए हैं 2019 में कर दिए गए हैं, हर कैटेगरी में दे दिए गए हैं। तो रसायन का नोबेल 2019 में मिला है अकीरा योशिनो को मिला है, जॉन वी गुडइनफ को मिला है, एम स्टैनली विंटिंगम को मिला है। तो नहीं मिला है किसको? जेम्स पीबल्स को। क्यों नहीं मिला जेम्स पीबल को? क्योंकि इनको फिजिक्स का मिला है। किसका मिला है? फिजिक्स का मिला है। तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर, हाँ हमको नहीं मिला ढूंढना है ना, तो इनको मिला, इनको मिला, इनको मिला, इनको नहीं मिला, तो इसका आंसर वैसे डी हो जाएगा। अच्छा, इनको क्यों मिला? For the development of lithium ion batteries, lithium ion batteries की खोज के लिए। तो यही है तीनों वैज्ञानिक, इनका नाम है John V Goodenough, M Stanley Whittingham, Akira Yoshino. क्यों मिला है? For the development of lithium ion batteries. अब ये हैं देखिए जेम्स पीबल्स, मिचेल मेयर और दिदियर क्यूलोज, इनको मिला है किसका? फिजिक्स का, भौतिकी का। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी है, अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय का मुख्यालय कहाँ पर स्थित है? आसान सा प्रश्न है, इंपॉर्टेंट है। कहाँ स्थित है? वॉशिंगटन डीसी में तो है नहीं, बताइए आप कहाँ पर स्थित है। ग्लेड स्विट्जरलैंड में भी नहीं है, बताइए कहाँ पर है।
बताओ बताओ, जेनेवा स्विट्जरलैंड में भी नहीं है, यह है the Hague Netherlands में। सी हो जाएगा उत्तर इसका। तो देखिए, अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय को संयुक्त राष्ट्र के चार्टर द्वारा जून 1945 में स्थापित किया गया था और इसने अप्रैल 1946 में काम करना शुरू किया, मतलब एक वर्ष बाद। यह संयुक्त राष्ट्र का प्रमुख न्यायिक अंग है। अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय का मुख्यालय the Hague Netherlands के शांति पैलेस में स्थित है। तो 20 प्रश्न थे, इंपॉर्टेंट थे, हर दिन इसकी प्रैक्टिस करते रहिए। नोटिफिकेशन भी अगले मंथ आ जाएगा, फॉर्म भरने शुरू हो जाएंगे। और जिन विद्यार्थी रह गए हैं 15 दिसंबर को 2019 की परीक्षा में कुछ नंबरों से, तो कुछ कुछ करना, इसमें मत करना कुछ कुछ, क्योंकि अभी से तैयारी करते रहिए ताकि वो कुछ कुछ के चक्कर में आपका जो है सिलेक्शन कुछ कुछ नहीं रुके। Thanks for watching this video. धन्यवाद, जुड़े रहिए चैनल से।